Febucip 40 mg tablet जो कि बनाई जाती है सिप्ला एलटीडी के द्वारा बनाई जाती है। febuxostat 40 mg इसके अंदर रहता है और इसका एमआरपी की बात को तो इसका एमआरपी वन फिफ्टी टू रुपीज़ रहता है और ये 10 टैबलेट का पूरा स्ट्रिप रहता है। ये टैबलेट जो कि यूज़ होती है और ट्रीटमेंट करती है गॉट का। गॉट जो कि क्या है कि यूरिक एसिड बढ़ जाता है बॉडी के अंदर, जिससे क्या होता है कि जॉइंट के अंदर दर्द होता है, पैरों के जॉइंट, हाथों के जॉइंट में दर्द होता है, तब इसको ऑर्थोपेडिक डॉक्टर रिकमेंडेड करते हैं। तो इस वीडियो में मैं इसका यूजेस, बेनिफिट, साइड इफेक्ट, कैसे यूज होता है, ड्रग कैसे काम करेगा, सेफ्टी एडवाइस क्या रखने का है, डोज मिस हो जाए तो कैसे लेने का और इसका सब्स्टिट्यूट कौन कौन सा अवेलेबल है, तो वो सब बातें इस वीडियो में मैं शेयर करूंगा ताकि आपको इसके बारे में संपूर्ण जानकारी मिल सके। तो ये वीडियो केवल एंड केवल मेडिकल स्टूडेंट और हेल्थ केयर स्टूडेंट के एजुकेशन पर्पस के लिए है। तो कोई भी मेडिसिन या कोई भी दवाई लेने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर ले। तो वीडियो को हम स्टार्ट करेंगे एक छोटा सा इंट्रो के बाद। Febucip 40 mg tablet जो कि बनाई जाती है सिप्ला एलटीडी के द्वारा बनाई जाती है। febuxostat 40 mg रहता है, वन फिफ्टी टू रुपीज़ का ये 10 गोली का पूरा स्ट्रिप रहता है। ये टैबलेट जो कि ट्रीटमेंट करती है गॉट का, ये ट्रीटमेंट करती है। और अगर आप इसको ज़्यादा ले रहे हो, डॉक्टर की सलाह से नहीं ले रहे हो, कंटिन्यूसली ले रहे हो, तो कुछ साइड इफेक्ट हो सकता है। साइड इफेक्ट में हेडेक हो सकता है, डायरिया हो सकता है, लिवर एक्जिमा बढ़ सकता है और नोजिया हो सकता है और स्किन रैशेस हो सकते हैं। तो जब भी इसको ले तो डॉक्टर की सलाह से ले, डॉक्टर जितना डोज और ड्यूरेशन बोले उतना ले और इसका फिक्स टाइम और फिक्स डोज रखे ताकि बेटर रिजल्ट मिलेगा। तो ये टैबलेट काम कैसे करती है, तो इसके मैकेनिज्म की बात को तो इसके अंदर जेंथिन ऑक्सीडेज इनहिबिटर है जो कि क्या करता है कि कम करता है, डिक्रीज कर देता है ब्लड के यूरिक एसिड को, जिससे क्या होता है कि केमिकल जो रहता है वो जो कॉज करता है गॉट को, तो वो नहीं करता। तो ऐसे काम करती है ये टैबलेट। तो इस टैबलेट के बारे में अगर आपको कुछ भी डाउट रहे तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, अदरवाइज जो डिस्क्रिप्शन में ईमेल आईडी है वहाँ पे पूछ सकते हो। चैनल पे और वीडियो पे पहली बार आप विजिट किए हो तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ में जो बेल आइकन है उसको दबाएं ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो upload करूँ तो आप तक एक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें।